वैसे तो ग्वालियर नगर अपने घोटालों और अनियमितताओं के लिए अक्सर चर्चाओं में रहती है, लेकिन इस बार नगर निगम की एक फायर ब्रिगेड ही लापता हो गई। इतना ही नहीं, नगर निगम पांच साल से लापता इस गाड़ी को खोजने के लिए ना तो खुद कोई प्रयास किया और ना पुलिस की मदद ली। जानकारी के मुताबिक ग्वालियर नगर निगम के फायर डिपार्टमेंट में एक फायर ब्रिगेड गाड़ी पिछले पांच वर्षों से गायब है। ना तो निगम अधिकारियों को गाड़ी के संबंध में कोई जानकारी है और ना ही गाड़ी के गायब होने की एफआईआर दर्ज कराई गई है। खास बात यह है कि जो गाड़ी 2019 से गायब है, उसे गाड़ी का वर्ष 2022 में बीमा कराया गया। दरअसल स्वयंसेवक अधिकारी कर्मचारी संघ मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष द्वारा यह मामला अधिकारियों के संज्ञान में लाया गया। नरेंद्र योगी का आरोप है कि नगर निगम ग्वालियर के फायर डिपार्टमेंट द्वारा बिना टेंडर प्रक्रिया अपने फायर ब्रिगेड गाड़ी को बेचकर नगर निगम कोष में ही पैसा नहीं जमा किया गया। इतना ही नहीं, गाड़ी का बीमा कराकर नगर निगम को आर्थिक हानि भी पहुंचाई गई है। जनता के पैसे से खरीदी गई एफ फायर ब्रिगेड की गाड़ी के गायब होने का मुद्दा ग्वालियर नगर निगम परिषद का मुद्दा 17 मई 2023 को उठ चुका है। परिषद द्वारा इस मामले में दोषियों पर एफआईआर दर्ज करने के निर्देश भी दिए गए थे, लेकिन ना तो गाड़ी वापस मिली और ना ही दोषियों के खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज हुई। ग्वालियर से योगेश बिसरिया की रिपोर्ट।
सामने आया था चोरी हो गई थी उस गाड़ी का बीमा भी कर दिया गया था मगर उसको पता नहीं चला अभी तक क्या मामला है।
नहीं, उसमें रिपोर्ट मेरे तक आई थी। अभी मैं एक बार फिर से फाइल देख लेता हूँ और उसके जो रिपोर्ट आई होगी उसके अनुसार कार्रवाई होगी।
सर उसका बीमा भी कर दिया गया चोरी गाड़ी हो गई है।
वो मुझे पता था, इसलिए जांच कमेटी गठित की थी। जांच कमेटी ने रिपोर्ट दी है, मैं देख लेता हूँ।